कि ना मैं डरता किसी से, ना मैं कायर हूँ। कि ना मैं डरता किसी से, ना मैं कायर हूँ, तुझे तेरी जंग में हरा सकता हूँ, क्योंकि हाथ में मेरे कलम और बातों से मैं शायर हूँ। कि एक सुनिएगा कि कैसी बंदिश है ये, मुझे इस बंदिश से नजात चाहिए। कि कैसी बंदिश है ये, मुझे इस बंदिश से नजात चाहिए, कुछ अधूरे अल्फाजों को पिरोना, मुझे अकेली रात चाहिए। और किस कदर टूटा हूँ कभी फुर्सत में समझाऊँगा मैं, और किस कदर टूटा हूँ कभी फुर्सत में समझाऊँगा मैं, अभी Mehfil में बैठा हूँ मुझे एक बोतल शराब चाहिए। ये एक लिखा है, लड़का होने के ऊपर लिखा है कि ना कोई मुझे अपना कहने वाला है, मेरे हक़ में कोई इबादत नहीं है। कि ना कोई मुझे अपना कहने वाला है, मेरे हक़ में कोई इबादत नहीं है, और कहीं गम सीने में दफना रखे हैं, जनाब लड़का होना मुझे रोने की इजाज़त नहीं है। क्यों हक़ में हमारे बेहिसाब वीरानियाँ मिली, कि क्यों हक़ में हमारे बेहिसाब वीरानियाँ मिली, जब भी इसके पन्ने पलटे तो अधूरी कहानियाँ मिली। ये एक सुनिएगा कि आज एक अधूरी गज़ल लिखी है हमने, कुछ बातें अधूरी लिखी है हमने। कि आज एक अधूरी गज़ल लिखी है हमने, कुछ बातें अधूरी लिखी है हमने, थोड़ा हमने पढ़ा थोड़ा तुमने पढ़ के छोड़ दिया, एक पन्ने पर Mahobbat ही अधूरी लिखी है हमने। मुसलसल ये बातें हो जाने दो, फिर एक दफ़ा Mahobbat हो जाने दो। कि मुसलसल ये बातें हो जाने दो, फिर एक दफ़ा Mahobbat हो जाने दो, तुम खुद को पर्दे में रखो मुझे बेपर्दा हो जाने दो। जॉन साहब के ऊपर लिखा था कि माफ़ी देना गलती हो जाए तो, कि आंखें सब बयां कर गई मगर होठों से मौन था वो। कि आंखें सब बयां कर गई मगर होठों से मौन था वो, ना चीखा ना चिल्लाया इतना बेबस कौन था वो। कि आंखें सब बयां कर गई मगर होठों से मौन था वो, ना चीखा ना चिल्लाया इतना बेबस कौन था वो। और कहीं गम सीने में दफना कर मुस्कुराता रहा, शायद शायद जॉन था वो। एक परिंदा चुपचाप सा रहता है, सब मालूम उसे फिर भी अनजान सा रहता है। कि एक परिंदा चुपचाप सा रहता है, सब मालूम उसे फिर भी अनजान सा रहता है, और सिफर ये जज्बात का गला घोट कर नए शहर में पुराने मकान सा रहता है। कि खसारा ये ज़िंदगी का कर कर हंस रहे हैं हम, कि खसारा ये ज़िंदगी का कर कर हंस रहे हैं हम, उस बेवफा की बातों में फिर एक दफ़ा फंस रहे हैं हम। कि खसारा ये ज़िंदगी का करके हंस रहे हैं हम, उस बेवफा की बातों में फिर एक दफ़ा फंस रहे हैं हम, और रास्ता ये फ़रोग का छोड़कर ना जाने क्यों बयाबां इस दिल की बस्ती में बस रहे हैं हम। तो वक्त के साथ उसकी गुफ्तगू हो रही है, तो उसके ऊपर मैंने कुछ लिखी थी लाइनें कि ए बीते हुए वक्त मुझे मकसूम की हिदायत ना दे, तो गुज़र चुका है हर वक्त मुझे मेरी शिकायत ना दे, और साग के सूखे फूलों सा किरदार ना बना मेरा, मेरे अतीत में हुए हादसों की मुझे रिवायत ना दे, ए बीते हुए वक्त मुझे मकसूम की हिदायत ना दे।
और बंदिश में ना रख मुझे ख्वाब ताबीर दिखाकर, और बंदिश में ना रख मुझे ख्वाब ताबीर दिखाकर, होने दे बर्बाद मुझे, मेरे हक में ज़बर हिमायत ना दे, ए बीते हुए वक्त मुझे मकसूम की हिदायत ना दे। कि Mahobbat होते हुए भी उनको बुलाया जा रहा है, खुद से ही खुद को दफनाया जा रहा है। कि Mahobbat होते हुए भी उनको बुलाया जा रहा है, खुद से ही खुद को दफनाया जा रहा है। जिसकी तस्वीर देखे बिना सुबह नहीं होती थी, आज उसकी तस्वीर को भी जलाया जा रहा है। Thank you.